मेरट से दिल धहला देने वाली घटना सामनी आई है मामला थाना इंचोली शेत्र में वना गाओ का है जहां एक तायर गलाने वाली फैक्टरी में बॉयलर फटने से दो लोगों की मौत हो गई जबकि तीन लोग गंभी रूप से घायल हुए है घायलों को नजदी के अस्पताल में उपचार के लिए भरती कराया गया है वही सूचना पर कई थानों की फोर्स पहुची है और बचाव कार्य अभी भी जारी है खबरों के मौताबिक तायर गलने वाली फैक्टरी में बॉयलर फटने से अवास अस्पताल का इलाका डहल उठा फैक्टरी में सुबह मजदूर काम कर रहे थे इसी दोरान सुबह लगबग 6 बचे के आसपास दोरदार धमाके के साथ फैक्टरी में बॉयलर फट गया और ये फैक्टरी अभी थाकूर की बताई जो आ रही है और यहां का निवासी है हाथसा का पता लगते ही एसपी मौके पर पहुँचे उन्होंने मेडिया से बाच्वित करते हुए क्या कुछ जौनकारी दी सुनिए यह देखी यहां पर मवाना रोड पर फिट्टरी के पास दुरगा एंटरप्राइसिस करके एक केमिकल टायर से केमिकल बनानी की फैक्टरी ती जिसका बॉयलर फटने से दो लोग की मित की हुई है दो लोग गाहल पुलिस रशाशन मौके पे है यहां पे बाकि डिपार्ट पहुंच रहे हैं जाच की जारी पहली प्राइट यह की जोगा है लोग के लाज से मुझे तो और जोगी फिल अगर आगे इसमें जोगी जाच में निकलेगा पर इसका आगे से हिसाब से कारवाई की तो